अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका दोस्त आरिफ और मेरे चैनल आरिफ व्लॉग्स में आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपको खंडेला का इतिहास के बारे में बताऊंगा, जो मैंने आपसे वादा किया था। खंडेले का इतिहास बहुत ही पुराना है। अब हम इसको टुकड़े टुकड़ों में शॉर्ट में करेंगे, नहीं बहुत बड़ा इतिहास है, मैं बता नहीं पाऊंगा आपको। जो पहले तो हम राजाओं की बात करते हैं। खंडेला में दो राजा थे, chhota pana और bada pana. और यहाँ पे जो इसका नामांकन हुआ ना खंडेला, खंड प्लस इला, खंड महाभारत काल में एक राजा हुए हैं जिसका वर्णन है, खंड नाम के राजा थे हुए। और इला का मतलब होता पृथ्वी, यानी राजा की पृथ्वी। क्या हुआ? राजा की पृथ्वी, और इसलिए इसको खंडेला कहते हैं। और एक नदी नगर के बीचों बीच बहती है जो खंडेला को दो भागों में बांटती है, अब विभाजित करती है। तो इसी विभाजन के कारण इसका नाम नामांकन खंडेला हुआ है। अब आगे हम कवर करेंगे इसको, खंडेला की विरासत को। खंडेला की जो विरासत है उसके अंदर प्रमुख प्रमुख क्या है। राजा मैंने बता दिया आपको, और खंडेला नाम क्यों पड़ा यह बता दिया। अब पढ़ेंगे, अब इसकी प्राचीन जो है ना धरोहर, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। यहाँ प्रमुख तौर पर बावड़ियाँ, पुरानी पुरानी बावड़ियाँ, छतरियाँ, हवेलियाँ, गढ़ और किले हैं। अब यहाँ पे आ जाते हैं हम। यहाँ खंडेश्वर महादेव मंदिर के साथ साथ में चारोड़ा धाम का शिव मंदिर, chamunda Mata ka mandir, Bihari ji ka mandir, Narsing ji ka mandir और किले वाले बाल kile waale Balaji ka mandir प्रसिद्ध है। अब हम डिस्कस करेंगे एक एक बात पर। chamunda Mata ka mandir, अब ये मंदिर पश्चिम दिशा में, खंडेला के पश्चिम दिशा में पहाड़ी पर स्थित है। अब तो सुना मैंने इस मंदिर पे रास्ता भी बना दिया गया, मैं अभी वहाँ पे गया नहीं हूँ, लेकिन मुझे जैसी सूचना मिली है, क्योंकि मैं इंडिया में नहीं था, मैं विदेश में था बारह साल तक। पहले तो मैं पांच बार विजिट किया हूँ, और ये चामुंडा माता का जो मंदिर है उसकी विजिट किया हूँ चार बार, और किले वाले बाल बालाजी है ना, उसकी भी मैंने विजिट कर ली चार बार। और जैसे पहले वहाँ पर गया, महादेव का शिव मंदिर था वहाँ पे चामुंडा माता माता से पहले। पश्चिम में खंडेश्वर नाम से एक शिवालय है, इससे पहले वहाँ चामुंडा देवी थी।
अब हुआ यूं कि एक बार वहाँ पे शव दहन हो रहा था, तो उसकी दुर्गंध उसको चामुंडा माता को बहुत बुरी लगी। फिर क्या हुआ, एक पुजारी को भविष्यवाणी हुई, आकाशवाणी हुई कि आप एक चूने की परात और एक पानी का मटका लेके मतलब ऊपर जाओ, उस चामुंडा माता के मंदिर में पहुंचाओ। तो वहाँ से खंडेला से एक पुजारी लेके वो चूने की परात और पानी का मटका लेके वहाँ पे गया। जाने के बाद में उसी चूने से और जो पानी लेकर गया उससे एक मंदिर का निर्माण हुआ, जिसे हम chamunda Mata ka Mandir कहते हैं। और मंदिर के बाहर की तरफ बरगद के पेड़ लगे हुए हैं, बहुत छायादार, और मैं आपको बाद में उसको दिखाऊंगा। अभी तो मैं खंडेला के इतिहास को आपसे, खंडेला का इतिहास आपको बता रहा हूँ ओरली, बाद में आपको मैं दिखाऊंगा भी प्रैक्टिकली। अब हम कवर करेंगे नरसिंह मंदिर को। वैसे राजा राम चौधरी का एक पुत्र था, राजा राय चौधरी का एक पुत्र था चाड नरसिंह, उनका नाम था चाड नरसिंह, उनको चाड बोलते थे। नरसिंह जी का भक्त था। एक बार सपने में नरसिंह जी ने उनको दर्शन दिए और कहा कि अमुक स्थान पर खुदाई करो तो आपकी कीर्ति बढ़ेगी। फिर वहाँ पे खुदाई कराई तो एक मूर्ति निकली नरसिंह जी की, जो चौदह सौ उनचास चौदह सौ उनचालीस के अंदर नरसिंह जी के मंदिर की नींव रखी गई थी। पाँच साल में वहाँ पे मंदिर का निर्माण पूरा किया गया। और ख़ास बात यह है कि सूरज की जो पहली किरण है ना, वो उस मंदिर की मूर्ति पे पड़ती है आके आज भी, जैसा कि मुझे बताया गया, मैंने स्टडी किया खंडेला का इतिहास, तो ये मंदिर भी प्रमुख है खंडेला का नरसिंह जी का मंदिर। अब हम कवर करेंगे बख्तावर दास जी को। अब बख्तावर दास जी को कवर करेंगे। बख्तावर दास जी जाति के राजपुरोहित थे, जाति जी कहते हैं राजपुरोहित थे। चरोड़ा धाम में आज भी उनकी छतरी बनी हुई है। अब हम उनके चमत्कार की बात करते हैं। उनके एक भक्त थे बाल बख्श दीवान, उनको नेत्र विकार हो गया था एक बार। नेत्र विकार होने के कारण उनकी आंखों की रोशनी चल गई थी, तो उनकी आंखों की रोशनी भगवा बख्तावर दास जी ने वापस लौटा दी। हुआ यूं कि बख्तावर दास जी ने खुद उनकी आंखों की रोशनी ले ले ली उन्होंने और अपनी रोशनी दे दी। यानी वो भक्त थे वो तो सही हो गए, और वो थे ना बख्तावर दास जी, उन्होंने अपनी आंखों की रोशनी उस भक्त को दे दी और खुद उनका रोग ले लिया। इसलिए उनका एक चमत्कार था। उनके जो भक्त थे ना, उनका नाम था बाल बख्श दीवान।
अब हम कवर करेंगे आबल्दे साबल्दे का मंदिर, जो खंडेला से छः किलोमीटर दूर सलेदीपुरा में स्थित है। हुआ यूँ था कि एक बार दिल्ली के जो राजा थे ना, पृथ्वीराज चौहान, उनका जो भांजा था राजा उदलमान, जो गुजरात के राजा का दीवान था, उनसे लड़ाई हुई थी तो दो बहनों की सती हुई थी। उनकी सती हुई थी, सती होने के बाद उनका मंदिर बनाया था आबल्दे साबल्दे का मंदिर। और खंडेला के राजा ने सल्दीपुरा में एक बहुत बड़ा बांध भी बनाया था, उसको सल्दीपुरा का बंदा भी कहा जाता है। बहुत सुंदर जगह है, आप भी विजिट कीजिए। और आपको बताना चाहूँगा कि मैं उस बंदे के अंदर जो बांध राज खंडेला के राजा ने बनाया था, उस बांध के ऊपर पूरा अतिक्रमण हो चुका है। मैं जाके आया हूँ, लोगों ने फसलें उगा रखी हैं, बहुत सारी ज़मीन रोक ली है, अब मतलब उसकी ज़मीन बहुत कम बची है। अब मैं आग्रह करना चाहूँगा वन विभाग को कृपया भूमि की पैमाइश करवाएं और जो खंडेला की राजा की विरासत है उसको बचाया जाए। अब हम कवर करेंगे करमेती बाई को, जिनका खंडेला के इतिहास में बहुत बड़ा योगदान है। अब करमेती बाई कौन थी, उसकी हिस्ट्री पढ़ेंगे तो बहुत बड़ी हो जाएगी, मैं आपको बिल्कुल शॉर्ट में कवर करके बताऊंगा। और करमेती बाई को शेखावाटी की मीरा भी कहा जाता है, क्योंकि वो कृष्ण भक्त थी। अब उनकी जन्मस्थली की बात कर लें तो मैं आपको जन्मस्थली खंडेला ही थी उनकी। उनकी याद के अंदर भूतेश्वर मंदिर के पीछे की तरफ ये शमशान घाट है जो चोंगी नाका नंबर दो पर, वहाँ पे बहुत बड़ा करमेती बाई का मंदिर बन चुका है। मैं खुद उसको देख के आया हूँ, बाद में वीडियो के माध्यम से आपको कवर करके बताऊंगा। बहुत बड़ा अच्छा मंदिर बनाया है, प्रशंसा लायक बनाया है। और हुआ यूँ था कि करमेती बाई के बारे में मैंने जो स्टडी की है उसके अंदर उनकी बारह साल की उम्र में उनका विवाह हो गया था। आपको बताऊँ, आपको जो खंडेला के इतिहास में बताया बताया गया, मैंने स्टडी किया, बारह साल की उम्र में उनका विवाह हो गया, उनकी इच्छा के विरुद्ध हुआ। जब ससुराल वाले उनको लेने आए तो उन्होंने जाने से मना कर दिया, तो वो वृंदावन में चली गई। वो वृंदावन चल गई और एक कुटिया में रहने लगी। वृंदावन में ब्रह्मा कुंड के पास वो रहने लगी। जब ये सूचना खंडेला के राजा और उनके पिता, जिनका नाम था परशुराम, उनको लगी तो वो उसको लेने के लिए वृंदावन गए, तो उन्होंने जाने से इनकार कर दिया और कहा कि ठाकुर जी को साथ ले जाइए। ठाकुर जी एक मूर्ति थी, उसका नाम ठाकुर जी था, उन्होंने ब्रह्मा कुंड से ले जाइए, तो वो लेके आ गए। उसका नाम बाद में बिहारी दास दिया। और बिहारी दास जी की मंदिर आज भी परमपुरी में स्थित है।
दोस्तों, अब हम कवर करेंगे प्रमुख बावड़ियों को। खंडेला की हिस्ट्री के अंदर बावड़ियों का बहुत ही स्थान है। अब खंडेला को बावन बावड़ियों का शहर भी कहा जाता है। यहाँ आज भी बावन बावड़ियाँ मौजूद है। बाद में मैं आपको वीडियो के माध्यम से कितनी बावड़ियाँ कवर होंगी आपको दिखाऊंगा एक एक बड़ी, मतलब खंडेला का इतिहास पूरा दिखाने की कोशिश करूंगा अपने वीडियो के माध्यम से ईद के बाद में। अभी तो रमज़ान चल रहे हैं, मैं जा नहीं पाऊँगा उन जगहों पर, मुझे पता भी नहीं बावन बावड़ियाँ कहाँ पर स्थित हैं, लेकिन पाँच छः बावड़ियाँ मैं जानता हूँ और किसी आदमी को लेके साथ में जाऊँगा और पूछूंगा कि ये बावड़ियाँ कहाँ स्थित है, फिर मैं कवर करूँगा। अब इन बावड़ियों में जो प्रसिद्ध है ना, कालीबाई, बहूजी, सोनगिरी, पोद्दार, काना, लाला, द्वारकादास, मूनका, पलसानी आदि प्रमुख हैं। अब कवर करते हैं हम खंडेला खंडेलवाल वैश्य समाज ने खंडेलवाल वैश्य समाज को। खंडेला के इतिहास में खंडेलवाल वैश्य समाज का भी बहुत बड़ा योगदान है, इसको कम नहीं आंक सकते आप। खंडेलवाल वैश्य समाज ने अपने उद्भव स्थान खंडेला है उसके रूप में तीर्थ स्थल के रूप में उसको माना है। पलसाना रोड पर अपनी कुल देवियाँ सैंतीस ही गणेश जी को समर्पित किया है और खंडेलवाल वैश्य समाज धाम का निर्माण किया है। खंडेला धाम भी हम उसको बोल सकते हैं या खंडेला वैश्य समाज धाम भी हम उसको बोल सकते हैं। और वहाँ पर गणेश जी का बहुत बड़ा मंदिर भी बनाया गया। मुझे ऐसी सूचना मिली है कि खंडेला वैश्य धाम को मैंने अभी तक देखा नहीं है, लेकिन सुना है। मैं बाद में कवर करने की कोशिश करूँगा, आपको दिखाऊंगा पूरा जो भी खंडेला का इतिहास मुझे मालूम है। हो सकता है मेरे से कुछ छूट जाए, गलती हो जाए, तो ये बात अलग है, लेकिन मैं तथ्यों के साथ छेड़छाड़ करने की कोशिश नहीं करूँगा। बिल्कुल भी इतिहास के साथ छेड़छाड़ नहीं की जा सकती, जो इतिहास है वो इतिहास ही रहेगा। अब हम कवर करेंगे खंडेला के गोटा उद्योग को। खंडेला का गोटा उद्योग भी खंडेला के लोगों की लाइफलाइन था। पहले खंडेला क्षेत्र के अंदर बहुत सारी मशीनें लगी हुई थी गोटे की, और दायरा में भी लगी हुई थी। धड़ाधड़ पूरी रात लोग काम करते थे और सुबह पूरा जो भी माल होता गोटा बुनते थे वो पूरा बनिया को देके आते थे। गुलजार मोहल्ला, उसके आगे बड़बुजियाना, उसके आगे से जो मार्केट था, शायद उसका नाम नारोल या बाजार हो या कुछ हो, मुझे मालूम नहीं, वहाँ से लेके पूनम जी की दुकान तक पूरी दुकानें फुल भरा करती थी। औरतें फूल करती थी, गोटे पत्ती, यानी वो मार्केट सबसे अच्छा था उस टाइम पे खंडेले का। आज से तीस साल पहले की बता रहा हूँ आपको, मैंने जब देखा मेरी आंखों से तो मार्केट बहुत फुल था, बहुत आवागमन था, बहुत दुकानें चलती थी, बहुत लोगों को रोजगार मिला था। लेकिन दोनों सरकारों की उदासीनता के कारण आज खंडेला का गोटा व्यापार दम तोड़ रहा है। न तो बीजेपी ने गोटा उद्योग को बचाने का प्रयास किया और ना ही कांग्रेस की सरकार ने किया। मैं किसी सरकार का हितैषी नहीं हूँ, जो फैक्ट है उस पर बात करूँगा। अब गोटा उद्योग बर्बादी के कारण रहे, एक बर्बादी का कारण है कि चाइना का गोटा आने लग गया। अब चाइना की जो मशीनें हैं जो गरीब आदमी खरीद नहीं सकता, उनको चलाना नहीं आता, वो माल आगे से आ जाता है। तो अब धीरे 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 अपनी मशीनें लुप्त होती गई, लुप्त होती गई। अब तो दो या तीन बची हैं जहाँ तक मुझे पता। दायरा के अंदर तो एक एक मशीन चलती है, एक आदमी चलाता है। और खंडेला में चलती होंगी बिसातियों में मैंने देखी है, चौपाटी में एक दो तीन घर में से आवाज़ आ रही थी, मैं चौपाटी में आया तो, लेकिन फिर भी ना के बराबर ही है वो एक तरह से। तो मैं सरकार से निवेदन करना चाहूँगा कि खंडेला की गोटा उद्योग को उठाने का प्रयास करें और खंडेला के अंदर जो भी मशीन है, बड़ी मशीनरी चाइनीज़ की है, वो लगा के उसको मजदूरों को प्रशिक्षित करें और उनको प्रोत्साहन दें काम करने के लिए, ताकि खंडेला गोटा उद्योग पुनः पुनर्जीवित हो उठे। आप कवर करते हैं रॉयल को। खंडेला के अंदर अपना रॉयल ऐसी जगह है जहाँ पे बहुत यूरेनियम निकला, यूरेनियम का भंडार निकला। अब वहाँ पे टनल का काम भी शुरू हो चुका, मैंने सुना, जैसा कि मुझे मालूम है। अब सबसे बड़ी समस्या ये आ रही कि वहाँ पानी की व्यवस्था नहीं हुई है अभी। जब तक पानी नहीं आ सकता तब तक चुल्लू काम कैसे होगा। सर्वे तो हो गया, मतलब सर्वे बोलेंगे तो आप, ये हॉस्पिटल वालों ने सर्वे करवाया। और बहुत सारे एक महीने पहले आदमी आए थे यहाँ पे भी दायरा ग्राम में सर्वे करने के लिए, तो मैंने सर्वे कराया था कि इसकी जो किरणें निकलती है ना यूरेनियम से, वो भी शरीर के लिए हानिकारक होती हैं। और दूसरी बात मैं आपसे कहना चाहूँगा कि खंडेले का जो रॉयल है, जो ये टनल बन रहा है, ये बहुत बड़ा टनल बनेगा, इसके अंदर पाँच या दस हज़ार लेबर्स काम करेंगे। तो मैं चाहूँगा खंडेला वासियों से कहना कि पहली प्रायोरिटी खंडेला के आदमी को मिलनी चाहिए, खंडेला विधानसभा के आदमी को, क्योंकि मैंने देखा कि जो ये मजदूर है ना, ज़्यादा बिहार, बंगाल, यूपी, मध्य प्रदेश के आ जाते हैं, ये बहुत कम मजदूरी में काम करते हैं और ज़्यादा घंटे काम करते हैं, जिसके कारण हम राजस्थानियों को रोज़गार नहीं मिल पाता। सबसे बड़ा कारण है आज जो केरपुरा के सल्दीपुरा से आगे जो प्लांट लगा बाबा रामदेव का, पतंजलि का प्लांट है, उसमें विजिट किया था मैंने, देखा कि बंगाली और बिहारी लेबर है, हमारा आसपास के लेबर ही बहुत कम है। पहला हक हमारा बनेगा, हमारी ज़मीन है और हमारा हक पहला बनता है। मैं सरकार से निवेदन करना चाहूँगा कि बंगाली, बिहारी और वो तो मैं आपको ह्यूमिलेट नहीं कर रहा हूँ बंगाली बिहारी को, वो भी हमारे भाई हैं, लेकिन पहला हक हमारा है, हमारा ही रहेगा। और ज़्यादा से ज़्यादा रोज़गार खंडेला वासियों को दिया जाए, मैं तो यही आग्रह करूँगा।
अब देखो, अब हम डिस्कस करते हैं खराद उद्योग पर। खराद उद्योग की बात भी की जाए तो अच्छा है। देखो, आज से बीस तीस साल पहले खरादी का काम बहुत चलता था। लकड़ी के तरह तरह के अच्छे खांडियाँ हुई और खिलौने हुए, लट्टू हुए बनाते थे, उनका व्यापार चलता। आज खराद उद्योग भी खंडेला का कगार खत्म होने की कगार पर है। इसकी भी सरकार ने अनदेखी की है, चाहे बीजेपी हो या कांग्रेस हो। अब मैं जाके आपको ग्राउंड रिपोर्ट ग्राउंड रिपोर्ट दिखाऊंगा कि खरादियों की हालत क्या है। मतलब बहुत दयनीय दयनीय हालत है उनकी। आज देखो, एजुकेशन में पीछे हैं वो लोग और ये गरीबी में बहुत पिछड़े हुए हैं। लेकिन सरकार को सोचना चाहिए, खराद उद्योग पर भी ध्यान देना चाहिए। हो सकता है मेरे बताने में कुछ भूल हो गई हो तो आपका छोटा भाई समझ के माफ़ कर देना। जितना मैंने स्टडी किया आपको बताया, लेकिन अब वक्त हो गया आपसे अलविदा लेने का। जब तक के लिए खुदा हाफिज़। आपका दिन मंगलमय हो।